हेलो फ्रेंग वेलकम बैक तो माई चैनल आज का मेरा जो टॉपिक है वो रिवर्स एलिमेंट के उपर है मैं आज बताने जा रही हूं कि प्रोफेशनल डिजाइनर्स जो होते हैं वो कैसे रिवर्स एलिमेंट को बहुत ही परफेक्टली उतार देते हैं और बिल्कुल भी उन का एक छोटा सा ट्रिक है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं बिल्कुल प्रोफेशनल बड़े बड़े आइटिस्ट जो करते हैं मैं आपके साथ वही शेयर करने जा रही हूं और आज का वीडियो जो है वो रियल टाइम वीडियो है तो ध्यान से देखिएगा और आ बेगिनर्स कुछ गल्थिया कर जाते है है रिवर्स ऐली मैंट बनाने के समय पर बिगिनर्स ले औब बनाते हैं ले आऊ budgeting होता है जो हम बनाना चाहते हैं मोटिव्स जैसे की लोटस जैसे की रोजस जैसे की बर्ट्स उसके उपर हम ब्लैक बॉर्डर से दुबारा से बॉर्डर देते हैं तो जो भी हम बनाना जाते हैं बिल्कुल बैकार हो जाता है क्योंकि जो डिजाइन होता है उसके अंदर मेहंदी घु आपका मोटिफ दिख पाता है तो ऐसा जो प्रोफेशनल के साथ बिल्कुल नहीं होता उसका कारण यह है कि प्रोफेशनल क्या करते हैं पहले लेयाउट को ड्रॉइंग कर लेते हैं उसको कम से कम साथ साथ मिनिक के लिए वो लोग रेस्ट करा देते हैं सुखा लेते हैं तो स बाउंडेरी जो होती है उसकी सूप जाती है और वो लिक्विड मेहंदी जो होती है उसको अपने अंदर नहीं आने देता है अप्स जिसकी विजह से महंदी होती है अधिक तर्लिकुइडी होती है और वह डिजाइन को एप्रेक्ट कर जाती है बगर जो प्रोफेशनल ही होते हैं यही करते हैं पहले लेयाउट डॉप करते हैं उसके बाद उसको बिगड़ जाता वो नहीं हो पाता तो यही एक छोटा सा ट्रिक था जो मैंने आज आपके साथ शेयर किया आप लोगों के साथ शेयर किया यह ट्रिक आप लोग असमाईए और मुझे बताईए कि आप लोगों को कैसा लगा और रिवर्ज एलिमेंट आपका परफेक्ट आया यह नहीं अफकोर्स प्रैक्टिस कीजिए बहुत सारा प्रैक्टिस करने के बाद ही यह आप लोग को परफेक्ट होगा मैं खुद भी यही सीख रही हूँ और यह मैंने सोचा कि आप लोगों साथ शेयर कर दिया जाए तो आज आप लोगों को मैंने छोटा सा ट्रिक बताय है कि पहले ले आउट बना लीजिए उसके बाद फिल अब कर लीजिए डिवर्स इलिमेंट बिल्कुल परफेक्ट बनेगा होग आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए टाटा वाइबाई फिर मिलेंगे नेक्स वीड झाल